हेलो दोस्तों, मैं मनोज कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Ugipur Classes में। आज के इस वीडियो में कक्षा 11 के ardhvaarshik Pariksha samanya Hindi के पेपर को हल करने वाले हैं। अगर आपका ardhvaarshik paper हो गया तो आपकी प्री बोर्ड के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर नहीं हुआ है तो यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर कोड सेम रहता है तो सेम पेपर फंसेगा, अगर अलग रहता है तो इसी से आधारित क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि आधुनिक हिंदी गद्य का जनक किसे कहा जाता है। तो आधुनिक हिंदी गद्य का जनक प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, प्रेमघन या भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन दिया कि रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन है। तो रानी केतकी की कहानी के जो लेखक है मुंशी इंसा अल्लाह खां है। कौन है? मुंशी इंसा अल्लाह खां। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ग नंबर क्वेश्चन दिया कि सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन है। तो सरस्वती पत्रिका के संपादक जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चार नंबर क्वेश्चन दिया है कि गोदान उपन्यास के लेखक कौन है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि गोदान को मुंशी प्रेमचंद ने लिखा है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। उसके बाद दिया है पांचवा क्वेश्चन कि चंद्रगुप्त नाटक के लेखक कौन है। तो चंद्रगुप्त नाटक के लेखक जो है जयशंकर प्रसाद हैं। कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं। उसके बाद यहाँ पर दिया है अगला क्वेश्चन कि बीजक रचना है। अगर हम बीजक की बात करते हैं तो बीजक में तीन चीजें आती है, साखी, शबद और रमैनी। साखी, शबद, रमैनी, इन तीनों को मिलकर बीजक बनता है, जिसकी रचना किसने की है? कबीर दास ने की है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन दिया कि सूरदास किस काल के कवि हैं। तो आप सभी जानते हैं कि सूरदास भक्ति काल के कवि हैं। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया कि रामचरित मानस के रचनाकार हैं किसके? रामचरित मानस के रचनाकार कौन है? तुलसीदास हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। किस काल को स्वर्ण युग काल कहा जाता है? तो भक्ति काल को स्वर्ण युग काल कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि किस कवि को भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है? तो माखनलाल चतुर्वेदी को भारतीय आत्मा के नाम से जाना जाता है। उसके बाद आपने गद्यांश दिया है, गद्यांश को पढ़कर आंसर देना है और आपको इसमें पंद्रह नंबर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर गद्यांश दिया कि आज बड़े आनंद का दिन है कि छोटे से नगर बलिया में हम इतने मनुष्यों को एक साथ बड़े उत्साह के साथ एक स्थान पर देखते हैं। इस अभागे आलसी देश में जो कुछ हो जाए वही बहुत है। हमारे हिंदुस्तानी लोगों को रेलगाड़ी है, यद्यपि फर्स्ट क्लास के सेकंड क्लास आदि गाड़ी बहुत अच्छी अच्छी और बड़े के मशहूल की इन ट्रेन में लगी हैं, पर बिना इंजन के सब चल नहीं सकती। वैसे ही हिंदुस्तानी लोगों को चलने वाला कोई न कोई होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं पैसेज है, पैसेज को पढ़कर यहाँ पर आंसर दिया है, प्रश्न दिया है कि प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखना है, रेखांकित की व्याख्या करना है और इसको आपको हल करना है। गद्यांश को पढ़ने के आधार पर देना है। उसके बाद यहाँ पद्यांश दिया, इसको पढ़ना है। पद्यांश को पढ़कर जब मैं था तब हरि नहीं अब हरि है मैं नाय, सभी अंधियारा मिट गया जब दीपक दे माए। इसका आपका संदर्भ लिखना है, रेखांकित की व्याख्या करना है। उसके बाद यहाँ पर दिया है कह उसी अथवा इसको करिए अथवा उसको, दोनों में से एक को आपको करना है। उसके बाद यहाँ पर दिया है निम्नलिखित में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उनकी रचना का उल्लेख कीजिए। कबीरदास, सूरदास, भारतेंदु हरिश्चंद्र, महादेवी वर्मा। किसी क्या करना है, एक का आपको लिखना है। यहाँ पर देख सकते हैं किसी एक का कवि का जीवन परिचय आपको लिख लेना है। उसके बाद यहाँ संस्कृत में दिया है, आपको संस्कृत को पढ़ना है और इसका अनुवाद करना है। टोटल आपको 10 नंबर यहाँ से मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पर 7 नंबर क्वेश्चन दिया कि श्रृंगार अथवा वीर रस की परिभाषा और उदाहरण दीजिए। तो श्रृंगार रस का आपको उदाहरण या उदाहरण भी देना है, परिभाषा दीजिए, या तो वीर रस दोनों में से एक का। यमक अलंकार और उपमा अलंकार दो में से एक का आपको परिभाषा लिखना और एक उदाहरण भी लिख देना है। उसके बाद यहाँ दोहा और चौपाई छंद का परिभाषा और उदाहरण लिखना है। उसके बाद यहाँ बलिदान कहानी का आपको सार लिखना है, यानी कथा सार यानी सारांश लिख देना है। उसके बाद 9 नंबर क्वेश्चन है कि अस्वस्थ होने के कारण अवकाश हेतु अपने विद्यालय में प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र लिखना है। यदि आप छुट्टी पर लेना चाहते हैं अपने कॉलेज से, स्कूल से, तो अपने प्रधानाचार्य को एक पत्र लिखिए कि आज मैं नहीं आ, आ सकता, और पत्र लिखकर भेज दीजिए। यही क्या होता है, प्रधानाचार्य पत्र को लिखना होता है, यानी आपको यहाँ पर एक पत्र लिखना है। ये था कक्षा 11 का ardhvaarshik paper, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है। ये आपके वार्षिक एग्जाम में भी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाएगा, इसलिए इस पूरा पेपर को हल करके जाइएगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आई होप फ्रेंड, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा।